जी नमस्कार स्टूडेंट, आपका स्वागत है आपके अपने इस YouTube channel science class and GK पर। देखो आज के इस वीडियो के अंदर हम यहाँ पे वेटनरी कोर्सेज के बारे में बात करेंगे कि सर वेटनरी कोर्सेज है, इसके लिए यहाँ पे क्या-क्या एलिजिबिलिटी है, प्रोसेस क्या रहेगी इसके अंदर। और बहुत सारे स्टूडेंट्स के यहाँ आपके पहले भी कमेंट आ चुके हैं यहाँ पे कि सर हमें इसके अंदर एडमिशन लेना है, वेटनरी कोर्सेज करना है, तो क्या-क्या इसके अंदर यहाँ पे एज लिमिट रहेगी, प्रोसेस कैसे रहेगी एडमिशन की, डिग्री कोर्स क्या होता है, डिप्लोमा कोर्स क्या होता है, और इसके बाद में आगे ये कोर्सेज करने के बाद में गवर्नमेंट जॉब के चांस कितने बनते हैं वो हमें यहाँ पे बताइए। तो इन सब के बारे में कंप्लीट हम बात करने वाले हैं आज के इस वीडियो के अंदर। पहले भी मैं इसके बारे में वीडियो बना चुका हूँ जिसके ऊपर लगभग आपके 79 के मतलब आपके यहाँ पे लगभग अस्सी हज़ार स्टूडेंट उन उस वीडियो को देख चुके हैं यहाँ पे, और कमेंट से ही आ रहे हैं यहाँ पे कि सर इस कोर्सेज के अंदर एडमिशन कब मिलेगा, कैसे मिलेगा। तो कंप्लीट इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं, तो इस वीडियो का एंड तक आप ज़रूर बने रहें यहाँ पे। फिर भी आपका कोई डाउट रह जाता है जो इसके अंदर क्लियर नहीं होता है तो फिर आप कमेंट बॉक्स के अंदर क्लियर आप कमेंट कर सकते हो। देखो हम बात करते हैं यहाँ पे पशु चिकित्सक कैसे बने। तो देखो पशु चिकित्सक बनने के लिए आपको वेटनरी कोर्सेज करना पड़ेगा। कौन सा कोर्सेज करना पड़ेगा यहाँ पे? veterinary, veterinary course है वो आपको कंप्लीट करना पड़ेगा। अब इस देखो इस वेटनरी कोर्सेज के बारे में पूरी डिटेल मैं आपको बता देता हूँ कि ये जो वेटनरी कोर्स है, ये वेटनरी कोर्स आपकी टोटल यहाँ पे इसके अंदर दो अलग-अलग टाइप होते हैं। एक तो इसके अंदर डिग्री कोर्स होता है, एक तो डिग्री कोर्स होता है और एक इसके अंदर यहाँ पे डिप्लोमा कोर्स होता है। दोनों के बारे में बता देता हूँ यहाँ पे। डिग्री कोर्स इसके अंदर आपको यहाँ पे अगर प्रवेश लेना है, इसके अंदर अगर आपको एडमिशन लेना है तो ये डिप्लोमा कोर्सेज के अंदर आपको एडमिशन है वो ट्वेल्थ के परसेंटेज के बेस के आधार पे आपको इसके अंदर एडमिशन मिलता है। इसके अलावा आपको यहाँ पे इसके अलावा आपको यहाँ पे इस डिग्री जो डिप्लोमा कोर्सेज है प्रवेश लेने के लिए आपके ट्वेल्थ के अंदर एक तो या तो बायो सब्जेक्ट होना चाहिए आपको यहाँ पे, या फिर आपके एग्रीकल्चर सब्जेक्ट है तो आप ये डिप्लोमा कोर्सेज कर सकते हो, ठीक है। और इसमें आपको जो प्रवेश मिलेगा वो ट्वेल्थ के परसेंटेज के बेस के आधार पे आपको प्रवेश मिलेगा। और ये जो डिप्लोमा कोर्सेज है वो दो साल का होता है, यहाँ पे टू इयर्स का जो डिप्लोमा कोर्सेज है ये होता है इसके अंदर यहाँ पे। और डिप्लोमा कोर्सेज करने के बाद में जो भी आप वैकेंसीज आती है यहाँ पे आपके स्टेट्स के अंदर, उस वैकेंसी आपके उस वैकेंसी के अंदर अगर, अगर एग्ज़ाम क्वालिफाई कर लेते हो, एग्ज़ाम आप क्लियर कर लेते हो तो आपको उसके अंदर गवर्नमेंट जॉब मिल जाती है। और गवर्नमेंट जॉब भी बहुत शानदार, इसके अंदर कोई आपको ज़्यादा इधर उधर करने की ज़रूरत नहीं होती है, एकदम आसान सी government job exam sorry exam है यहाँ पे। और ये गवर्नमेंट जॉब भी बहुत अच्छी है, इसके अंदर सैलरी भी आपको यहाँ पे अच्छी खासी मिल जाती है। तो ये डिप्लोमा कोर्सेज भी बहुत बेटर है।
फिर नेक्स्ट यहाँ पे बात करते हैं डिग्री कोर्स कि सर ये जो डिग्री कोर्स है इसके अंदर प्रवेश लेना है तो क्या करना पड़ेगा। अगर इसके अंदर प्रवेश है लेना है आपको तो आपके राज्य की आपको एग्ज़ाम देनी पड़ेगी। मैं राजस्थान के बारे में बता देता हूँ। राजस्थान में इससे रिलेटेड एक एग्ज़ाम होता है जिसे हम कहते हैं आर पी वी टी एग्ज़ाम या R P V T test, Rajasthan pre veterinary test. ये एग्ज़ाम आपको देना पड़ेगा, तब आपको डिग्री कोर्सेज के अंदर आपको प्रवेश मिलेगा। डिग्री कोर्सेज के लिए आपको यहाँ पे ध्यान में रखना कि भाई एग्ज़ाम देना पड़ेगा। एग्ज़ाम दोगे जब कट ऑफ आएगी तो उसी के बेस के आधार पे आपको कॉलेज मिलेगी और आप ये कर सकते हो। और डिग्री कोर्सेज हैं ये लगभग आपके चार साल या फिर साढ़े चार साल का यहाँ पे कोर्सेज है। ये करने के बाद आपको कोई भी कंपटीशन एग्ज़ाम देना पड़ेगा और उसके बाद में आप पशु चिकित्सक बन सकते हो। दोनों के अंदर फ़र्क ये है यहाँ पे कि भाई डिग्री की वैल्यू आपकी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वैसे जो वैकेंसीज आती है उन दोनों के अंदर ये दोनों फॉर्म अप्लाई कर सकते हो। तो आप अपने अकॉर्डिंग, आपके पास टाइम क्या है उसके अकॉर्डिंग आप दोनों में से कोई भी कोर्स कर सकते हो, वो आपके लिए एकदम बेटर रहेगा। और इसके अलावा आप यहाँ पे ये डिग्री या फिर डिप्लोमा करके आप घर पर भी आप अपना छोटा सा क्लिनिक खोल सकते हो पशुओं का, आप उसको हैंडल कर सकते हो और अच्छा खासा आप इससे इनकम प्राप्त कर सकते हो। तो ये तो है नॉर्मली आपके डिग्री कोर्स और डिप्लोमा कोर्स के बीच में मैंने आपको अंतर बता दिया। अब सर हमने ट्वेल्थ क्लास तो कर ली, ट्वेल्थ के हमने परसेंटेज भी हमने हमारे बना लिए एकदम अच्छे खासे। अब इसके अंदर प्रवेश कब तक होगा, मतलब कौन से महीने के अंदर इसके फॉर्म स्टार्ट होते हैं, तो मैं आपको बता दूं कि राजस्थान के अंदर जो आपके आर पी वी टी या फिर डिप्लोमा कोर्सेज करना चाहते हो वेटनरी का, तो इसके अंदर जो फॉर्म भरे जाते हैं वो लगभग आपके सितंबर या अक्टूबर तक आपके फॉर्म भरे जाते हैं। ये विशेष तौर से बात ध्यान में रखना। बहुत सारे बच्चों के ये भी कमेंट्स आ रहे थे कि सर इसके अंदर फॉर्म कब से अप्लाई होंगे, तो सितंबर या अक्टूबर तक इसके अंदर फॉर्म भरे जाएंगे। जैसे ही फॉर्म स्टार्ट होंगे तो आपको मैं इस वीडियो के द्वारा यहाँ पे सूचित कर दूंगा इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से। तो आप इस चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। पहले भी मैंने और बहुत सारी डिटेल्स डाल रखी है वैकेंसीज़ की यहाँ पे, या फिर पशु चिकित्सक के बारे में वीडियो बना रखे, उनको भी आप ज़रूर देखें और ज़्यादा डिटेल्स लेने के लिए यहाँ पे। अब वापस चलते हैं हमारे क्वेश्चनों की तरफ, जो बच्चों के कमेंट्स हैं उनकी तरफ। तो मैंने आपको यहाँ पे पहला क्वेश्चन आपका क्लियर कर दिया कि भी पशु चिकित्सक कैसे बने। फिर वेटनरी कोर्सेज में प्रवेश लेने का मैंने तरीका बता दिया यहाँ पे, डिप्लोमा और डिग्री के अंदर कैसे ले सकते हो, गवर्नमेंट जॉब कैसे मिलेगी वो भी मैंने आपको बता दिया। वेटनरी कोर्सेज कितने साल का होता है, तो मैंने बताया कि जो आपकी डिप्लोमा कोर्स हो रहे हैं वो डिप्लोमा कोर्स तो यहाँ पे कितने साल का है टोटल यहाँ पे दो साल का, और जो डिग्री कोर्स है वो डिग्री कोर्स कितने साल का हो जाएगा, चार साल का हो जाएगा, फोर ईयर्स का हो जाएगा। ठीक है, कब कर सकते हैं ये भी मैंने बता दिया कि जब आप ट्वेल्थ पास आउट कर लेते हो तो उसके बाद में कोर्स कर सकते हो, या ट्वेल्थ पास आउट करने के बाद में आपके मान लो चार साल आपने कोई बीएससी डिग्री कर ली दूसरी, फिर आप वेटनरी करना चाहते हो, क्या हम कर सकते हैं क्या? बिल्कुल, आप तब भी वेटनरी कर सकते हो। ठीक है, एज लिमिट क्या रहेगी, मतलब मिनिमम एज की मैं आपकी बात करूँ कि मिनिमम एज आपकी कितनी होनी चाहिए, तो मिनिमम कम से कम आपकी सत्रह ईयर्स, सत्रह साल आपकी कंप्लीट होनी चाहिए, तब आप यहाँ पे ये वेटनरी कोर्सेज कर सकते हो। बहुत ही अच्छा कोर्सेज है, बहुत ही शानदार कोर्सेज है, आप इसके अंदर एडमिशन ले सकते हो, ठीक है। तो ये मैंने कंप्लीट आपको चीज़ यहाँ पे बता दी। अब भी आपका कोई डाउट रह जाता है यहाँ पे तो आप इस वीडियो के नीचे कमेंट्स कर सकते हो, मैं उस कमेंट्स का बिल्कुल आंसर देने की कोशिश करूँगा। क्योंकि देखो गाइडेंस बहुत ज़रूरी है। 12th जैसे आप क्लियर कर लेते हो तो गाइडेंस की बहुत ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि बच्चे हैं, क्योंकि यहीं से आपका जो करियर है वो करियर यहाँ से आपका यहाँ पे शुरू होता है। अगर आप गलत रास्ते पे चले गए फिर आगे क्या होगा वो आपको पता नहीं। लेकिन जब भी आप जिस ऑप्शन को भी चूज़ करते हो तो उस ऑप्शन को चूज़ करने से पहले उस सेक्टर के अंदर जो भी आपका साथी है या जो भी आपके टीचर्स वगैरह है तो उनसे एक बार आप गाइडेंस ज़रूर लेना ना कि सर इस रास्ते पे जा रहे हैं या फिर ये डिग्री कोर्सेज कर रहे हैं या फिर ये डिप्लोमा कोर्सेज कर रहे हैं या फिर कौन सा कोर्स करें कि भाई हमारे लिए बेटर हो। क्योंकि लगभग जो भी स्टूडेंट्स हैं वो एक नॉर्मल फैमिली से आप बिलोंग करते हो और मैं भी नॉर्मल फैमिली से बिलोंग करता हूँ। तो आप अच्छे कोर्सेज़ की तरफ और ऐसा कोर्सेज चूज करें जो बहुत ही कम समय के अंदर हो जाए और ज़्यादा खर्चा भी ना लगे। और इसमें देखो जब आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिलेगी, मतलब गवर्नमेंट कॉलेज डिग्री कोर्सेज या डिप्लोमा कोर्सेज के अंदर जब गवर्नमेंट कॉलेज मिलेगी तो गवर्नमेंट कॉलेज के अंदर आपकी जो फ़ीस होती है, मिनिमम फ़ीस बता रहा हूँ, पाँच से दस हज़ार लास्ट इतनी साल की फ़ीस लगेगी। लेकिन अगर आप प्राइवेट कॉलेज से ये आप करोगे तो प्राइवेट कॉलेज के अंदर इसकी फ़ीस लगभग आपके चालीस से पचास हज़ार के आसपास इसकी फ़ीस रहेगी, ठीक है। तो आप देख लो आपको गवर्नमेंट कॉलेज से ये डिग्री या डिप्लोमा कोर्सेज करना है या फिर प्राइवेट कॉलेज से करना है। तो गवर्नमेंट कॉलेज से एकदम बेटर होगा क्योंकि इसकी वैल्यू भी बहुत शानदार होती है यहाँ पे। और जब भी आप ये कोर्सेज करो तो रेगुलर ज़रूर करना है ना, ऐसा नहीं कि भी कई बार कहते हैं कि भी आप घर पे बैठे रहो एग्जाम में पास करवा देंगे, वो मत करना। आप रेगुलर करना ये कोर्सेज आपके लिए बहुत ही बेटर होगा। फिर भी आपका डाउट है तो कमेंट बॉक्स के अंदर ज़रूर बता देना। मिलते हैं वापस नेक्स्ट वीडियो के अंदर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।